आप अपने लिए एक रोबो vacuum cleaner लेने की सोच रहे हैं और समझ नहीं आ रहा कि कौन सा रोबो vacuum cleaner आपके लिए बेस्ट होगा तो इस वीडियो में मैं आपके इसी प्रॉब्लम को दूर करने वाला हूँ। इस वीडियो को देखने के बाद अब आपको किसी दूसरे वीडियो को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इस वीडियो में मैं top best robo vacuum cleaner का रिव्यू देने वाला हूँ, ताकि आप अपने लिए एक बेस्ट रोबो क्लीनर परचेस कर सकें। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि रोबो vacuum cleaner काम कैसे करता है। Robo vacuum cleaner automatically detect करता है कि आपके घर में कौन कौन से क्लीनिंग एरिया है जिसे उसे क्लीन करना है। ये vacuum cleaner आपके रूम के मैप को रेडी करता है जो आपके मोबाइल में शो करता है। इसके लिए आपको क्लीनर के ब्रांड ऐप को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना रहता है, जिसमें आपको इंस्ट्रक्शन देनी रहती है कि किस किस एरिया को उसे क्लीन करना है। सो रोबो vacuum cleaner को लेने से पहले आपको कुछ ज़रूरी पॉइंट्स पर ज़रूर ध्यान देना चाहिए ताकि आप अपने लिए एक best robo vacuum cleaner purchase कर सकें। Types of robo vacuum cleaner. Market में टू टाइप्स के vacuum cleaner मिल जाते हैं, auto dock robo cleaner, normal robo cleaner. Auto dock cleaner में जो डॉक रहता है उसमें पानी और डस्टबिन के लिए सेपरेट बिन होता है, जिसमें पानी वाला बिन मॉपिंग के लिए होता है और डस्ट वाला बिन डस्ट को कलेक्ट करने के लिए होता है। यानी जब रोबो क्लीनर अपने स्टेशन पर वापस जाता है तब ये डॉक रोबो क्लीनर में पानी को चेंज कर देता है और डस्ट को सक कर लेता है ताकि दोबारा से डस्ट को कलेक्ट कर सके। इसमें आपको बार बार डस्ट या वाटर को चेंज करना नहीं रहता है। और दूसरा जो नॉर्मल रोबो क्लीनर है उसमें आपको मैनुअली वाटर फिल करना रहता है और उसका जो डस्टबिन होता है उसे भी क्लीन करना पड़ता है। ये प्रोसेस आपको हर दो से तीन दिन में करना पड़ता है। सो अगर आप चाहते हैं कि आपको बार बार क्लीन ना करना पड़े तो आप ऑटो डॉक वाले रोबो क्लीनर को प्रेफर कर सकते हैं। इसमें आपको वीक में एक बार वाटर को चेंज करना रहता है और डस्टबिन को दो से तीन महीने तक क्लीन करने की ज़रूरत नहीं होती है। बट ये थोड़ा एक्सपेंसिव होता है, अगर आपका इतना बजट है तो आप इसे परचेस कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है technology of robo vacuum cleaner. ये मार्केट में आपको टू टाइप्स के देखने को मिल जाते हैं, camera B S L M and lidar. Camera base वाला रोबो क्लीनर कैमरे की हेल्प से डस्ट को क्लीन करता है, बट ये डार्क में सही से काम नहीं करता है। और लाइडर वाला रोबो क्लीनर काफ़ी अपग्रेडेड टेक्नोलॉजी के साथ आता है। इसको फर्क नहीं पड़ता कि लाइट ऑन है या ऑफ है, किसी भी कंडीशन में ये बहुत अच्छे से वर्क करता है। ये लेजर की हेल्प से रूम के नक्शे बनाती है जो आपको आपके मोबाइल पर शो होती है, जिसमें आप सेलेक्ट करते हैं कि आपको कौन-कौन से एरिया को क्लीन करवाना है। तो आपको इन दोनों में से कौन सा वाला लेना चाहिए, तो मैं रेकमेंड करूंगा कि आप लाइडार टेक्नोलॉजी वाले रोबो क्लीनर को ही परचेज करें। सो नेक्स्ट पॉइंट आता है सक्शन। अगर आप रोबो क्लीनर से अच्छी क्लीनिंग चाहते हैं तो आप ज़्यादा से ज़्यादा सक्शन पावर वाले रोबो क्लीनर को ही परचेज करें। सक्शन को केपीए में मेजर किया जाता है। One K P A one thousand units of pressure होता है, तो आपको कम से कम थ्री केपीए वाला रोबो क्लीनर ही लेना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट आता है बैटरी। आपको लॉन्ग टाइम तक बैटरी बैकअप चाहिए तो आपको कम से कम थर्टी टू हंड्रेड एम एच वाले ही रोबो क्लीनर को लेना चाहिए। अगर इससे कम लेते हैं तो इसे वापस चार्जिंग के लिए स्टेशन जाना पड़ेगा, फिर ये चार्ज होगा तो काफ़ी टाइम लग जाएगा क्लीनिंग में। बट अच्छी बात यह है कि ये क्लीनिंग वहीं से करता है जहां इसने छोड़ी थी। और अगर आपका घर बड़ा है तो आपको फोर्टी टू हंड्रेड mAh या 5000 mAh battery वाले रोबो क्लीनर को ही लेना चाहिए। सो इन सभी पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए मैं आज इस वीडियो में top best robo vacuum cleaner का रिव्यू देने वाला हूँ और इन सभी के बेस्ट ऑफर प्राइस के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप चेकआउट कर सकते हैं। अगर अभी तक वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो नंबर थ्री पर आता है Xiaomi का रोबो vacuum cleaner. इसमें लाइडार नेविगेशन मिल जाता है जिससे काफ़ी अच्छी मैपिंग देखने को मिल जाती है। इस क्लीनर में मल्टी फ्लोर मैपिंग भी देखने को मिल जाती है। साथ ही इसमें फोर के पी ए का सक्शन पावर मिल जाता है और 5200 mAh battery भी मिल जाती है जो 240 मिनट्स का बैकअप देती है। साथ ही ऑटो डस्ट कलेक्शन के लिए ऑटो डॉक भी मिल जाता है जिसमें 60 डेज तक आपको डक्ट बैग चेंज नहीं करना पड़ेगा, लेकिन वाटर को आपको वीक में एक बार जरूर चेंज करना होता है। इसमें वेट और ड्राई दोनों ही टाइप की क्लीनिंग की जा सकती है। इसमें फोर टाइप के सक्शन मोड्स मिल जाते हैं, silent, standard, strong and turbo. इसके सेफ्टी की बात करें तो इसमें anti collision and anti fall का फीचर मिल जाता है। इस पर टू इयर्स की वारंटी मिल जाती है। प्राइस की बात करें तो यह भी अमेजोन पर अप्रॉक्स थर्टी थाउजेंड से थर्टी टू थाउजेंड के अराउंड में मिल जाएगा। ये प्राइस फिक्स नहीं है, कभी भी कम या ज़्यादा हो सकते हैं। सो एक बार आप इसके प्राइस को ज़रूर चेक कर लें क्योंकि vacuum cleaner पर अक्सर ऑफर चलते रहते हैं। अगर आप इसे परचेस करना चाहते हैं तो उसका सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप चेकआउट कर सकते हैं। सो हमारे लिस्ट में नंबर टू पर आता है iLife T twenty robo vacuum cleaner. अगर आप अपने बजट को और बढ़ा सकते हैं तो आप आई लाइफ के टी ट्वेंटी रोबो क्लीनर को डेफिनेटली ले सकते हैं। इस क्लीनर में upgrade version 360 degree lidar navigation मिल जाता है जिससे काफ़ी अच्छी मैपिंग देखने को मिल जाती है। इसमें 3.5 लीटर का बीन साइज मिल जाता है जिससे आपको इसे 10 वीक तक चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आई लाइफ के इस क्लीनर में 5 के पी ए का सक्शन पावर मिल जाता है which is good. इसके फिल्टर में हेपा फिल्टर भी मिल जाता है। साथ ही इसमें थ्री टाइप के क्लीनिंग मोड्स भी देखने को मिल जाते हैं, path pattern, edge mode and spot mode. Robo cleaner में 300 ml dustbin और 200 ml का वाटर टैंक दिया गया है। ये hard floor, tiles, granite floor, wooden floor, cemented flooring के सरफेस को क्लीन कर सकती है। इस क्लीनर को आप अलेक्सा और गूगल असिस्टेंट से भी कंट्रोल कर सकते हैं। इसके सेफ्टी की बात करें तो ये anti collision and anti dropping features के साथ आता है। ये फ्लोर को बहुत अच्छे से क्लीन करती है, आपको जरूर पसंद आएगी। इस पर वन ईयर की वारंटी मिल जाती है और ये भी अमेजोन पर अप्रॉक्स थर्टी सेवन थाउजेंड से थर्टी एट थाउजेंड के अराउंड में मिल जाएगी। इसका सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप चेकआउट कर सकते हैं। सो इस लिस्ट में नंबर वन पर आता है Ecovacs Deebot T twenty Omni robo vacuum cleaner. अगर आप अपने बजट को और इंक्रीज कर सकते हैं तो आप इकोवैक्स के इस रोबो क्लीनर के साथ जा सकते हैं। ये one of the best auto dock robo cleaner है। इसमें advance A I V I three D and true mapping two point zero technology मिल जाती है जिससे मैपिंग काफ़ी कमाल की देखने को मिलती है। इसमें सिक्स के पी ए का सक्शन पावर दिया गया है which is very very good. Fifty two hundred M H की बैटरी मिल जाती है जो 200 मिनट की बैकअप देती है। इसमें 500 एम एल की ड्राई और 80 एम एल का वेट बिन मिल जाता है। ऑटो एम्प्टिंग बिन साइज की बात करूँ तो इसमें 4 लीटर की लार्ज बिन देखने को मिल जाती है which is good.
यानी आपको 75 डेज तक इसे क्लीन करने की जरूरत नहीं होगी। साथ ही इसमें हॉट एयर ड्राइंग का फीचर मिल जाता है। ये रोबो क्लीनर फ्लोर के स्टेन्स को भी क्लीन कर सकती है, क्योंकि इसमें 180 आर मिनट की रोटेशन ब्रश दिया गया है जो नीचे की तरफ प्रेशर देकर क्लीन करती है। ये cleaner Echo voice assistant, Alexa and Google assistant को सपोर्ट करती है। साथ ही ये tiles, marble, wood, granite, carpets को ईजिली क्लीन करती है। इसमें मल्टी फ्लोरिंग मैपिंग भी देखने को मिल जाती है। इसमें anti collision and anti fall का सेफ्टी फीचर मिल जाता है। ब्रांड इस पर वन ईयर की वारंटी देती है। वहीं बात करें इसके प्राइस की तो यह भी अमेजॉन पर अप्रॉक्स सेवेंटी थाउजेंड से सेवेंटी फाइव थाउजेंड के अराउंड में मिल जाएगा। इसका करंट प्राइस चेक कर सकते हैं। ये काफ़ी शानदार है। अगर आप ऑटो डॉक रोबो क्लीनर को लेना चाहते हैं तो आप इसे कंसीडर कर सकते हैं। इसका बेस्ट ऑफर प्राइस का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप चेकआउट कर सकते हैं। तो ये थे top best robo vacuum cleaner जिसे आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। इन सभी के बेस्ट ऑफर प्राइस के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, आप उन्हें चेकआउट कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, वीडियो से रिलेटेड कुछ पूछना हो तो कमेंट जरूर करें और मुझे मोटिवेट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.